नमस्कार, स्वागत है आप सभी का N27 News में। मैं भारती कपासिया।
नमस्कार, मैं हूं हिमांशु और आप देख रहे हैं हमारा एक खास कार्यक्रम जिसमें मैं और भारती बातचीत के जरिए आपको कुछ ऐसे facts बताएंगे जिन्हें जानने के बाद आपके पैरों के नीचे से जमीन खिसक जाने वाली है। तो अभी डायरी लेकर बैठिए और एक एक facts को ध्यान से सुनिए।
आपको बता दें कि सूर्योदय तो हर जगह होता है, लेकिन क्या आपको पता है कि सबसे पहले सूर्योदय अरुणाचल प्रदेश में होता है? नोट जरूर कीजिएगा।
प्यार मोहब्बत तो सभी करते हैं, मगर प्यार मोहब्बत करने में पलकों का और आंखों का सबसे महत्वपूर्ण कार्य होता है। मगर क्या आपको पता है कि पुरुषों की तुलना में सबसे ज्यादा पलकें महिलाएं झपकाती हैं? ऐसा एक सर्वे में पता चला है।
आपको बता दें कि दाढ़ी तो हर पुरुष के चेहरे पर काफी खूबसूरती जमा देती है, लेकिन बता दें कि अगर कोई व्यक्ति पूरी जिंदगी अपनी दाढ़ी ना कटवाए तो वो तेरह फीट तक लंबी हो सकती है। जी हाँ, नोट जरूर कीजिएगा।
क्या आपको पता है अगर आपके शरीर की नसों को खोल दिया जाए तो आपका दिल आपके खून को 30 फीट की ऊंचाई तक फेंक सकता है?
शराब तो आजकल हर कोई पी रहा है, लेकिन क्या आपको पता है कि शराब की अगर एक बूंद भी बिच्छू के ऊपर डाल दी जाए तो उसका असर उस पर जानलेवा भी हो सकता है। नोट जरूर कीजिएगा।
अक्सर बातचीत में हम कुछ ऐसी बातें कर जाते हैं जिन बातों का कोई मतलब नहीं होता, मगर बेमतलब की बातों पर भी जवाब देने वाला जो व्यक्ति होता है उसका दिमाग सामान्य लोगों से ज्यादा स्वस्थ होता है।
पाचन क्रिया तो आजकल हर लोगों का खराब ही मिलेगा, लेकिन आपको बता दें कि हमारे बॉडी के पाचन क्रिया के कुछ एग्जाम ऐसे होते हैं कि अगर हमारी मृत्यु हो जाए तो वो उल्टा हमारे शरीर को ही खाना शुरू कर देते हैं।
आप लोग सड़कों पर निकलते हैं, आप लोग सवारियां करते हैं, आप लोग अलग-अलग जगह घूमते हैं, तो रास्ते में आप लोग ईयरफोन लगाकर जरूर गाने सुनते होंगे, जरूर आप प्रोग्राम्स देख लेते हैं। मगर क्या आपको पता है कि मात्र एक घंटे तक अगर आप ईयरफोन का यूज करते हैं तो आपके शरीर में, आपके कानों में 700 से ज्यादा बैक्टीरिया उत्पन्न हो जाते हैं। तो अगली बार अगर आप ईयरफोन लगाएं तो इस तथ्य को जरूर याद कीजिएगा।
चींटियों के बारे में आपने काफी बातें सुनी होंगी, लेकिन क्या आपको पता है कि यदि कोई चींटी मर जाए तो उसमें से एक खास रसायन निकलता है और यदि वो रसायन किसी अन्य चींटी के ऊपर गिर जाए तो अन्य चींटी उसे मरा हुआ समझ लेती है। जी हाँ।
कई एड्स में आपने देखा होगा कि किसी भी, अ, दिमाग में कुछ आता है, कुछ किसी के दिमाग में तो बत्ती जलती है, मगर ये सच है, दिमाग में बिजली इतनी तेज चलती है एक मनुष्य के दिमाग में कि उस बिजली से एक बल्ब को जलाया जा सकता है।
छोटे शिशु आपको बेहद पसंद होंगे, लेकिन आप क्या आप जानते हैं कि जन्म के कुछ ही समय बाद शिशु का दिमाग इतना विकसित हो जाता है कि थोड़ी ही देर में उसे पता चल जाता है कि आवाज किधर से आ रही है।
पोस्ट कार्ड का तो हम सभी इस्तेमाल करते हैं, मगर क्या आपको पता है कि ऑस्ट्रेलिया दुनिया का सबसे पहला ऐसा देश है जिसने सबसे पहले पोस्ट कार्ड का उपयोग किया था?
आपको बता दें कि मनुष्य शरीर में हर अंग विकसित होता रहता है, लेकिन आंख एक ऐसा अंग है जो जन्म से लेकर मृत्यु तक एक ही समान रहता है।
आसमान में आप रात को तारे देखते होंगे, अनगिनत तारे दिखाई देते हैं। अगर आप ये शहर से देखते हैं तो थोड़े कम दिखाई देते हैं। आप अगर ये देहात के इलाकों से यानी गांवों से देखते हैं तो तारे बहुत ज्यादा दिखाई देते हैं। हमें ये सारे तारे एक ही रंग के दिखाई देते हैं, मगर तारे एक रंग के नहीं होते, तारों के अलग-अलग रंग होते हैं, मगर ये हमें एक ही रंग में दिखाई देते हैं।
नाखून चबाते तो आपने बहुत से लोगों को देखा होगा, लेकिन क्या आप जानते हैं कि वैज्ञानिक शोध के अनुसार जो व्यक्ति नाखून चबाता है वो या तो काफी टेंशन में होता है या किसी बात की उसे चिंता खाई रहती है।
हर वक्त हर घड़ी किसी ना किसी के लिए हमारा दिल धड़कता रहता है, मगर आज बात यह कि सबसे तेज दिल किसका धड़कता है, जानिए, बेहद दिलचस्प है। अगर बात तितली की की जाए तो तितली का दिल एक मिनट में 500 बार धड़कता है। जी हाँ, सही सुना आपने। मगर अब आप अगर छिपकली के दिल की दास्तान सुनेंगे तो और ज्यादा आश्चर्य में पड़ जाएंगे, क्योंकि छिपकली का दिल एक मिनट में 1000 बार धड़कता है। आप सोच रहे होंगे क्या ये पॉसिबल है, मगर हाँ, ये सच है।
बता दें, बॉर्डर पे अक्सर आपने आर्मी ऑफिसर्स को देखा होगा, लेकिन क्या आपको पता है कि आइसलैंड में कोई आर्मी नहीं है? जी हाँ, वो देश सबसे खुशहाल देश माना जाता है।
एक दिन में 24 घंटे होते हैं, मगर क्या आपको पता है कि शुक्र ग्रह भी है? एक ऐसा ग्रह है शुक्र ग्रह, जहां का एक दिन हमारी पृथ्वी के एक साल के बराबर होता है।
आपको बता दें कि आप जानते हैं कि मनुष्य की जीभ मनुष्य की मांसपेशियों में सबसे मजबूत होती है।
सड़कों पर जब आप निकलते हैं तो ट्रैफिक तो लगता रहता है, मगर क्या आपको पता है कि सबसे अधिक जाम कब लगा था? जी हाँ दोस्तों, दुनिया का सबसे लंबा जाम 2010 में चीन के शंघाई शहर में लगा था। यह जाम 100 किलोमीटर से भी अधिक लंबा हो गया था और यह जाम 12 दिनों तक रहा।
जहां जीते जी शादी करना नामुमकिन सा हो जाता है, वहीं हम आपको बता दें कि फ्रांस में अगर किसी व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है तो भी हम उससे शादी कर सकते हैं। जी हाँ, अगर आप, लेकिन ये तभी पॉसिबल है अगर आपके पास कोई सबूत है कि वो व्यक्ति आपसे प्यार करता है या नहीं।
आज के आपने इतने सारे रोचक तथ्य जाने, इन्हें जानने के बाद क्या है आप लोगों की राय? क्या हमने जो बताया उनमें से कुछ आपको पहले से पता था या कुछ आपको ऐसी जानकारी मिली जिसे जानने के बाद आप सोच में पड़ गए हैं? तो क्या है आपकी राय वो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे N27 News। मैं हिमांशु मुदगल, मेरे साथ भारती कपासिया। बहुत बहुत धन्यवाद।
आप देख रहे हैं N27 News, पकड़ हर खबर पर।